हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज मैं आपके लिए फिर से एक नई recipe लेकर आई हूँ। आज हम बनाएंगे झटपट और फटाफट बनने वाली स्वादिष्ट सब्ज़ी, जो बनाने में तो बहुत आसान है लेकिन इसका स्वाद लाजवाब है। तो चलिए फिर इस नई recipe को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें एक कप लोबिया लेना है। इसे हमने पहले ही धो लिया है और इसे प्रेशर कुकर के अंदर डालेंगे। साथ ही इसमें डालेंगे पानी और मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं जिसे मैंने हाफ कट किया है। साथ ही डालेंगे एक आलू जिसके दो बड़े टुकड़े किए हैं, दो हरी मिर्च ऐड करेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब इसका ढक्कन लगाकर हमें एक विज़ल आने के बाद 10 मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाना है और जब तक ये पक रहा है हम दूसरी तैयारी करेंगे। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक बड़ी प्याज जिसे हमें ग्राइंडर जार में डालना है। साथ ही डालेंगे एक टुकड़ा दालचीनी का, लगभग तीन से चार लौंग, एक छोटी इलायची और आधा चम्मच काली मिर्च है। साथ ही डालेंगे एक टुकड़ा अदरक का, चार से पाँच कलियाँ लहसुन की और आधा कप हमने लिया है हरा धनिया। इन सभी चीज़ों को हमें पीस लेना है लेकिन पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो ये देखिए दोस्तों, इसकी पेस्ट बन चुकी है, ये थोड़ी दरदरी है। और अब हम देख लेते हैं लोबिया को। तो दोस्तों इसका प्रेशर डाउन होने के बाद ढक्कन खोल लेना है और ये देखिए दोस्तों सारी चीज़ें पक चुकी है। ये जो लो, लोबिया दाल है वो भी गल चुकी है, आलू टमाटर भी पक चुके हैं। तो हमें आलू को ना थोड़ा सा मैश करते हुए थोड़े से बड़े टुकड़े रखने हैं और टमाटर को मैश करने के बाद इसके जो छिलके हैं ना उसे निकाल लेना है। तो ये देखिए दोस्तों हमारा आधा काम तो हो चुका है। अब फटाफट हम इसका मसाला बनाते हैं। तो कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच तेल लिया है, इसमें आधा चम्मच जीरा और जो हमने प्याज को पीसकर पेस्ट बनाई थी ना उसे डाल देना है। दोस्तों अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश मेथी। अगर आपके पास फ्रेश मेथी नहीं है तो आप कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। और अब हमें मेथी, प्याज और मसाले को अच्छे से भूनना है। तो इस पर हल्का ब्राउनिश कलर आए ना तब तक भूनेंगे और फिर इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और डालेंगे हल्दी पाउडर। इन सूखे मसाले को हमें ऑयल में अच्छे से फ्राई करना है ताकि लाल मिर्च का कलर अच्छे से निखर कर आएगा और मसाले की भुनाई अच्छे से होगी। अब इसमें डालेंगे हम वन फोर्थ कप दही। दही डालते वक्त गैस की फ्लेम बिल्कुल धीमी रखिए और इसे लगातार चलाते हुए कुक कीजिए, नहीं तो दही फट सकती है। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद दही को पकाने के बाद इसमें हमें थोड़ा सा पानी डालना है और इसे मिक्स करके अच्छे से भूनना है, क्योंकि मसाले की भुनाई जितनी अच्छे से होगी आपकी सब्ज़ी उतनी ही ज़्यादा लाजवाब बनेगी। तो चलिए मसाला काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें ये पके हुए lobia dal डालनी है और इसे मिक्स करना है। दोस्तों, हमने लोबिया उबालते वक्त भी दाल डाली थी, सॉरी नमक डाला था, लेकिन अगर आपको नमक कम लगे तो आप थोड़ा सा नमक ऐड कर सकते हैं। और इसे मिक्स करके इसे ढककर पकाएंगे पाँच से छः मिनट में। तो दोस्तों, इतने आसानी से इतनी लाजवाब सब्ज़ी ये बनकर तैयार होती है कि जब आप इसे बनाएंगे तो आपको बहुत ही शानदार इसका स्वाद लगेगा। तो ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। इसे हमें एक सर्विंग बोल में निकाल लेना है। दोस्तों, है ना बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही टेस्टी recipe, तो इसे घर पर ज़रूर बनाइएगा और recipe अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।